नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे भाई आज होने वाले धमाकेदार मुकाबले के बारे में। It's India versus Uzbekistan, जो कि आज रात आठ बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से खेला जाएगा। And huge game for the Indian team also and at the same time must win game for Uzbekistan also to remain in the competition. But जो यहाँ पे कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई igor stimac साहब की, वहाँ पे उन्होंने क्लियर इंडिकेशन दे दिया है कि there will be lot of changes in the starting eleven because some of the our players जो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के सामने स्टार्ट किए थे वो अभी तक फुली रिकवर नहीं कर पा रहे एंड उसके चलते यहाँ पे आपको मे बी तीन चार चेंजेस Starting 11 में देखने को मिलेंगे। उसी के साथ एक यहाँ पे बड़ा जो ब्लो लगा है हमें वो है यहाँ पे लालियानज़ुआला Chhangte जी। आगे उन्होंने कल का जो ट्रेनिंग सेशन था वो यहाँ पे मिस किया and maybe he is not available in this match. तो that's a huge blow because he is our most threatening player against the Australia and उसका इस मैच में ना होना I think हमारा जो अटैकिंग गेम प्ले है उसको डेफिनेटली यहाँ पे काफी ज्यादा इंपैक्ट डालने वाला है। एंड कल का जो ट्रेनिंग सेशन भी चल रहा था उसमें भी igor stimac यहाँ पे लिस्टन कोलासो एंड नोरेम महेश को ज्यादा इंस्ट्रक्शन देते हुए दिख रहे थे। तो इसका मतलब है कि मे बी दोनों स्टार्ट कर सकते हैं या फिर मे बी दोनों में से कोई एक यहाँ पे Starting 11 में जरूर होगा। सो let's see वो किस तरह से परफॉर्मेंस पुटअप करते हैं। दूसरी साइड अमरिंदर पाजी भी मोस्ट प्रोबेबली इस मैच को मिस करेंगे, उन्होंने भी कल का ट्रेनिंग सेशन मिस किया है तो उसका उतना ज्यादा इंपैक्ट यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि Gurpreet Singh Sandhu is your first choice goalkeeper and वो I think definitely will be there in the starting eleven. उसके अलावा यहाँ पे दो तीन प्लेयर ऐसे भी हैं कि जिनका अभी अभी शॉर्ट शॉट नहीं है, उसमें दीपक टांगरी का भी नाम है क्योंकि जिस इंटेंसिटी के साथ वो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के सामने खेले थे it will be मतलब एक्सपेक्टेड कि भाई उसका अभी तक यहाँ पे रिकवर नहीं हो पाया मे बी। सो वहाँ पे भी आपको चेंजेस में भी देखने को मिल सकते हैं। बैकलाइन में भी एक आध प्लेयर का यहाँ पे न्यूज आ रहा है। So I think there will be I am expecting a three four changes in the starting eleven and there's a big blow in in a sense कि आपके एक जो स्टेबलाइज टीम थी उसको आप तीन चार पांच चेंजेस अगर आप करोगे Starting 11 में तो डेफिनेटली आप आपकी टीम कहीं ना कहीं अफेक्ट होगी and it's a forceful changes because आपके प्लेयर अभी तक रिकवर कुछ नहीं कर पाए। So big game for India definitely, but I think ये भी एक फैक्टर रहेगा कि हमारे कुछ प्लेयर जो यहाँ पे Starting 11 के प्लेयर है मे बी उसको हम ना खिला पाए, बट I I hope कि लेट्स होप कि इंडिया भाई put up a very good fight and very good good chance कि हम यहाँ पे उज्बेकिस्तान के सामने कुछ पॉइंट यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। तो let me know guys आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। एंड I am expecting कि maybe India getting a draw in this match would be a perfect result for India to remain in the competition. Let me know आप क्या सोचते हो। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे भाई दूसरे जो दो मैचेस हैं, एक तो यहाँ पे Syria vs Australia जो कि पांच बजे खेला जाएगा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से, वो भी क्रूशियल मैच है हमारे लिए क्योंकि वहां पे हम चाहेंगे कि भाई ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे सीरिया को मतलब क्या बोलते हैं कि थ्रेस्ट कर दे ताकि जो सीरिया का चांसेस है to get into the round of sixteen या फिर हमारे लिए उतना ज़्यादा और उनका एक कॉन्फिडेंस भी डाउन हो जाए क्योंकि लगातार दो मैचेस अगर वो एक मैच उज्बेकिस्तान के सामने ड्रॉ एंड ऑस्ट्रेलिया के सामने हार के आएगा सो वो ना वो भी कहीं ना कहीं थर्ड मैच में थोड़ा सा अंडर प्रेशर ज़्यादा हो गए। सो I think ये हमारे लिए क्या बोलते हैं मोस्ट फेवरेबल रिजल्ट रहेगा। Australia are the clear favourites without doubt, but I think Syria के पास डिफेंस अच्छा है, सो मे बी एक कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है। एंड एक दूसरा और मैच है यहाँ पे भाई Palestine vs UAE का, जो कि भी काफी इंटरेस्टिंग मैच हो सकता है to fight in that you can say कि सेकंड और थर्ड पोजीशन के लिए। सो वो भी एक क्रूशियल मैच हमें देखने को मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे कल के जो दो मैचेस हुए afc asian cup में वो भाई जबरदस्त मैच थे ग्रुप ऐसे। एंड यहाँ पे पहला मैच था यहाँ पे Lebanon वर्सेस China. तो चाइना का भाई क्लियरली यहाँ पे फुटबॉल में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है क्योंकि सबसे इजी ग्रुप उनको यहाँ पे मिला था ग्रुप है कि जहाँ पे वो डेफिनेटली सेकंड फिनिश करके जा सकते थे, बट अनफॉर्चुनेटली कल भी उन्होंने Lebanon के सामने भी नील नील से ड्रॉ खेला, Tajikistan के सामने भी नील नील से ड्रॉ खेला। No doubt they are currently sitting on the second position, but I think next match उनका Qatar के सामने, जो कि जिस तरह से वो खेल रहे हैं I don't see कि वहां से वो कोई पॉइंट ले रहे हैं, तो उनके अभी सिर्फ दो ही पॉइंट है, जबकि Tajikistan का नेक्स्ट मैच है Lebanon, तो अगर वो Lebanon के सामने यहाँ पे जीतते हैं then I think they finish will they finish on the second position and उनका चांस रहेगा। एंड China अगर थर्ड पे भी फिनिश करता है तो आई थिंक टू पॉइंट्स के साथ उनका मेरे को लगता है कि काफी मुश्किल है, जबकि Lebanon भी अगर मैच जीतता है Tajikistan को हरा के तो वो भी यहाँ पे सेकंड फिनिश करके वो भी जा सकता है। तो I think Tajikistan and Lebanon को देखना है कि ड्रॉ नहीं करना है, अदरवाइज China का चांस बनेगा कि वो राउंड ऑफ सिक्सटीन में क्वालिफाई करता है। बाकी Lebanon या फिर Tajikistan में से कोई एक डेफिनेटली यहाँ पे राउंड ऑफ सिक्सटीन में हमें देखने को मिलेगा। एंड Qatar यहाँ पे पहली टीम बन चुकी है इस afc asian cup की जो कि राउंड ऑफ सिक्सटीन में क्वालिफाई कर चुके हैं। एंड अकरम अफीफ भाई, what a what a player he is, and जिस तरह के फॉर्म में वो दिख रहे हैं, I think it is going to be really really interesting to see. Third goal उसने इस टूर्नामेंट का मार दिया है, जबरदस्त गोल कल यहाँ पे Tajikistan के सामने मारा, बट Tajikistan ने फाइट अच्छी पुटअप की, उसमें कोई डाउट नहीं। I think जिस तरह का गेम प्ले उन्होंने दिखाया वो भी काफी ज्यादा कमेंडेबल था। उसके बाद बात करते हैं अब यहाँ पे भाई Kalinga Super Cup में भी कल तो इंटरेस्टिंग मुकाबले हमें देखने को मिले ग्रुप डी में, जो कि ग्रुप ऑफ डेथ है। वहाँ पे भी एफसी गोवा वर्सेस बीएफसी का जो मैच था काफी क्लोज मैच रहा एंड 90 प्लस मिनट में भाई ब्राइसन का वो आ, मतलब गोल आके आई थिंक एफसी गोवा ने वन नील के लिए क्या बोलते हैं विक्ट्री हासिल की। Otherwise BFC were you can say कि toe to toe with the FC Goa and they put up a very good fight. Last match में भी ओडिशा के सामने उन्होंने सेम परफॉर्मेंस दी थी, बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे वो चांसेस को कन्वर्ट नहीं कर पाए, so that's why they lose the those crucial three points and they are out of the super cup now. दूसरा मैच था यहाँ पे ओडिशा एफसी वर्सेस इंटर काशी, जहाँ पे भाई ओडिशा ने डोमिनेंस करते हुए यहाँ पे थ्री नील की विक्ट्री हासिल कर ली against the Inter Kashi side from the I League. So now it's it's between FC Goa and क्या बोलते हैं Odisha FC, quarter final like scenario. And तीन ग्रुप में भाई ऐसा सिनेरियो बन चुका है। ग्रुप ए में भी हम सबको पता है कि kolkata derby डिसाइड करेगी कि कौन सेमीफाइनल में जा रहा है। ग्रुप बी से already Jamshedpur are there. Group C में भी चेन्नई वर्सेस मुंबई का match eventually is is a quarter final. And group D में भी यहाँ पे FC Goa versus Odisha FC का जो मैच है वो यहाँ पे क्वार्टर फाइनल बन चुका है। तो really really exciting matches in the super cup is also coming up. तो let's see यहाँ पे कौन सी बाकी की जो तीन टीमें हैं वो यहाँ पे सेमीफाइनल में क्वालिफाई करती है, वो भी देखना इंटरेस्टिंग सा रहेगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे भाई रिसेंटली हम सबको पता है कि गुजरात गवर्नमेंट ने यहाँ पे ओलंपिक के लिए बीट डालने वाला है, तो उसके लिए उन्होंने यहाँ पे जो पूरा मास्टर प्लान है सरदार पटेल स्पोर्ट कॉन्क्लेव का उसका रिवील किया है और उसमें आपको एक फिफ्टी थाउजेंड कैपेसिटी का जो स्टेडियम है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है and that's a beautiful stadium. And ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत डेफिनेटली इंडिया में और भी ज़्यादा जरूरी है। एंड आई थिंक अगर इंडिया यहाँ पे ओलंपिक टू थाउजेंड थर्टी सिक्स का और क्या बोलते हैं कि बीट जीतते हैं then definitely this will stadium will be build up and I think that would be great great thing for the Indian footballs. मतलब इस तरह के भाई जो क्या बोलते हैं कि करंटली जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के जो स्टेडियम है उस तरह के स्टेडियम की हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। उसके बाद यहाँ पे जो जापान के हेड कोच है Hajime Moriyasu, उनको यहाँ पे recently during the AFC asian cup पूछा गया था कि भाई आप indian football में क्या ऐसे चेंजेस करने चाहिए ताकि इंडिया भी भाई जापान की तरह यहाँ पे फ्लोरिश कर पाए in the you can say कि इन फुटबॉल और एक सुपर पावर बन पाए। तो उन्होंने बोला सिंपल सी बात है, आपके पास पॉपुलेशन है, आपके पास फुटबॉल का बेस भी है, ऐसा नहीं है कि बेस नहीं है, बेस भी आपको काम करना है सिर्फ ग्रास रूट के ऊपर और, और भी ज़्यादा लोगों को यहाँ पे जो यंगर प्लेयर्स है उसके साथ काम करना है ताकि एक फुटबॉलिंग पॉपुलेशन है वो काफ़ी बड़ा बन पाए। एंड उसके बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आप यहाँ पे फुटबॉल में कुछ आ, क्या बोलते हैं कि क्वालिटी प्लेयर्स प्रोड्यूस कर पाओगे। तो grass root is is the key and I think वो हम सबको भी पता है, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पे उसी चीज़ पे काम नहीं होता और जो फोकस सारा रहता है वो आपके टॉप डिवीजन यानी कि आईएसएल एंड नेशनल टीम पे ही रहता है, जबकि फोकस आपका सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपका होना चाहिए grass root youth level and वहीं पे अगर आप इन्वेस्ट करोगे तभी जाके आप क्वालिटी प्लेयर प्रोड्यूस कर पाओगे, otherwise there is a no hope regarding that that thing. उसके बाद लास्ट में बात करते हैं यहाँ पे भाई कल यहाँ पे सुपर कप में kolkata derby होने वाली है एंड एंटोनियो हबास ने यहाँ पे नो डाउट mohun bagan को टेक ओवर कर लिया है, लेकिन न्यूज़ ये आ रही है कि अभी तक उसको एआईएफएफ की ओर से एनओसी नहीं मिला है। तो अगर आज एनओसी नहीं मिलता है तो कल का जो साइड लाइन पे होंगे mohun bagan के लिए वो होंगे यहाँ पे आपके क्या बोलते हैं कि क्लिफर्ड मिरांडा साहब and Antonio Habas might be not available on the sideline, so that will be big blow, but I think uh, let hope so कि उनको एनओसी मिल जाए। So that's regarding that. So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football, don't forget to like and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।